हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टो माई चैनल, एवरिफिंग विद अर्षना तो आज हम लोगों का ये वीडियो है, वो हमारे मेडिकल से जुड़ी कुछ ऐसे टर्म्स के उपर हैं, जो कि बहुत ही जरूरी है जानने के लिए ठीके जिन्हें जानना बहुत जरूरी है हमारे लिए, कोई भी मेडिकल टर्म का यूज कर दिया जाता है और हम लोग समझ नहीं पाते हैं वह सब्सम्स के पाते हैं तो ये सारी जो टर्म्स है हमारे जो है अब्डोम्न से जुड़ा है, इस्प्लियन से जुड़ी, गॉल बलेडर, कॉमन बाइल डग, पैंक्रेटाइटी्टी से जुड़ी, इस वीडियो में हम लोग इस वीडियो में पढ़ेंगे तो आगे हम लोग सबसे पहले pancreas के बारे में पढ़ेंगे तो pancreas से जोड़ी कुछ ऐसे terms हैं जिन्हें जानना बहुत जरूरी है वो term है acute condition of the pancreas presenting with abdominal pain यानि acute condition है, यानि कम दिनों के लिए हुआ है और कुछ समय से पेट में दर्द हो रहा है मारे pancreas से पेट में दर्द हो रए हुआ हैं और mainly pancreas का मतलब कह रहा है कि pancreas में infection हो जाना inflammation हो जाना थीक Means तो यह हमारा pancreas ndrš यह माद है निष्प कम दिनों के लिए थीकह है, तो जोलों के लिए कव घरूटा के लिए हुआ है continued inflammation of the pancreas और यही जो pancreas का inflammation है वो बहुत दिनों तक continue रह रहा है जब ठीक नहीं हुआ पांचे दिन था अब एकदम महीनों हो गया लेकिन ठीक नहीं हुआ तो वो क्या है chronic pancreatitis है यानि बहुत दिनों तक अगर abdominal pain रहता है pancreas में inflammation रहता है तो वो क्या है chronic pancreatitis है और हमारा next है increased level of serum calcium यानि जब calcium का जो लेबल है वो बढ़ जाए calcium का amount बढ़ जाएगा तो उसे क्या कहेंगे hypercalcemia decreased level of serum calcium यानि जब calcium का जो amount है वो कम हो जाएगा तो उसे कहेंगे hypercalcemia hyper मतलब high और hyper means low यानि बढ़ जाएगा तो उसे hypercalcemia कहेंगे और घर जाएगा तो उसे hypocalcemia कहेंगे अब हमारा next है collection of fluid in laser sick तो laser sick हमारा क्या है हमारा stomach और pancreas के बीज़ space होता है उसे हम लोग laser sick कहते है इसे और भी नामों से जाना जाता है ठीक है तो यह हमारा जो laser sick है इसमें fluid का collection हो जाता है यानि इसमें fluid जाकर जमा हो जाएगा वहां पे तो उसे हम लोग pseudo pancreatic cyst कहेंगे ठीक है तो यह हमारा जो term था वो pancreas से जुड़ा हुआ था pancreas हमारा क्या है कि वो क्या मदलबु एक्जोक्राइड dud भी है और इंडोक्राइं लेंड वी हेरिए इंडोक्राइं करादभ क्या क्या कि यह डिक्ट लेस होता है ठीकि ज़नेन प्रेजेंट करवा यह व커ं करता है और व怖म कर मिक्धान हो गया स्टेनिन हो गए हमारा जो इंसुलीन है वो हो गया तो अल्फ-, बीट-गामा सेल्स होते हैं यह सभी सिक्रेट करते हैं और उनस अपना-पना function आठीक है और पैंक्रियाज ऑफ ए sebelum पेजो ग्लेंट है थीक है तो इस डंजीट हो को सेक्रेट करता है जो की डाइजेशन में helper करता है ठीक है इसलिए इसे हम लोग ass Again उर्गन य जोकी को करते हैं जो की डाइजेशन में help करते हैं ठीक मेरा जो नेक्स्ट है वो है रटा में है व्यदude г healing kind of HIV यह इसे क्या उच्ण में कोल से स्टाइटिस जब हमारे गॉल लिदर में इन्फेक्सन हो जाए तो उसे हम लोग क्या कहेंगे कॉल स्ट्राइटिस गॉल सटोन प्रेजेंट इन जी बी यानि जब हमारे गॉल ब्लेडर में पथरी हो जाए गॉल ब्लेडर को हिंदी में पिता से कहा जाता है या कह सकते हैं पीट की थैली अगर उसमें क्या हो जाए पथरी हो जाए तो उसे हम लोग कॉले लिथियासिस कहेंगे में इसका कारण क्या होता है मैं पथरी हमारी गॉल ब्लेडर में क्यों होता है तो गॉल ब्लेडर क्या है वो क्या करता है बाई जो सको ठीक है लिवर जो है जमा होते रहेगा, ठीक है? तो उससे क्या होगा? पथरी, यही कारण है मेन पथरी होने का ठीक है? और पर बहुत सारी कारण है, लेकिन मेन यह है कि अगर आप टाइमली खाना नहीं खाते हैं, या फिर अठ्छे से यूज नहीं हो पा रहा है, बाइल जूस्मा सिक्रीट होते स्टोंस competitor होन में झाइभा भूखे रहते हैं उपवास करते हैं मदğDa parallel से रोक तो नहीं सकते हैं तो वो अगर यूज नहीं होगा दो आजकर Hooga जम्मा में तो जब हमारे निक्स्ट है स्टोन इंथ CBD कमंन ज्बाइल डखत the जो कउमन घ्ल रखते हैं उस डखत में अगर क्या हो जाए क्थरी तो उसे हम रहें गमांरे लिवर में क्या है बिलियरी रेडिकल्स है और अगर बिलियरी रेडिकल्स में यानि कॉमन बाइल डग्त में अब्स्रक्शन हो जाए और उसके चलते जो जाए उसे हम लोग क्या कहेंगे अब्स्रक्टिव जाएगा तो उसे जानडिस हो जाएगा यानि पूरा सरीर पीला पढ़ जाएगा ठीक है और फिर इसके और भी वनलब सिम्टम होते हैं ठीक है अब हमारे नेक्स्ट है पस इन गाल ब्लेडर अगर हमारे पितासय में क्या हो जाएगा ठीक है वो पस जमा हो जाएगा तो उस चीज़ को टर्म देंगे हम लोग ठीक है अब हमारे नेक्स्ट है स्प्लीन के इसे लीवर्कश जांगे कि इसने ने जुट कि आए पर अगर 20 मोथ भूझा वाज़ जाता है वह निट्र एक टार्इम्छ की गर्दाओ जाता है तो उससे मुनेगे एक आए पर इसायज्च साइज एक साइज बढ़ गया है तो ही पैटो में गाली कर दिए है इस्प्लीन आ还ला गाली कर दियं तो यह ऐसे अस सैज बाठी है इसको अ इनीमिया दियू टू इस्ट्रक्शन ऑफ और वी स्ट्रक्शन अगर क्या हो रहा है कि श्क हएने उसको हो रहा है कि आर बिजा EXCENT का अर्बास U machen of nes तो उसके चलते जा निमया होता है कि वह को होता है कि आश्चाइब्व का ड्सट्रक्शन हो रहा है आर्वी सी कम पढ़ेगा तो फिर ह्यानिमिया होगा दो से ही मुलाइटी की स्कीन च्छोटी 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 स्पार्ट होते हैं गभी की फिरा कह थे Teddy हमारे बोडी में ब्लड डिजोर्डर में क्या होगा कि हीमोग्लोबीन कम परजाया थिक है अरवी सी का प्रोडक्षण कम हो जाए तो हमोग्लोबीन क्या है वह प्रोठीन है इक तरह का जो और हमारा रबीसी होता है तो अगर हमोग्लोबीन कम हो जाए तो यह तरह का ब्लड डिजॉर्डर है ठीक है अगर मतलब यह हुआ कि हमोग्लोबीन कम हो जाए ठीक है जो प्रोटीन परोटीन यह जो कि ऑक्सिजन को कैरी करता है तो अगर वो नहीं रहेगा तो सरीर में प्रॉब्लम्स तो सब्सक्राइब नेक्स्ट जो है वह स्प्लीन से जोड़ी हुए थी अब हमारे नेक्स्ट जो है वह एब्डॉमेन से जोड़ी कुछ टर्म्स है जो कि जानना बहुत ही ज़रूरी है ओपनिंग दी एब्डॉममेनल काविति फोर डाइग्नोसीस इंटर परिटोनेेल इंजरीज और एक्यूट अब्डॉमेन से जोड़ी कीडियो है ताकि कुछ बीमारिया होती हैं जिसको पता लगाने के लिए आपको अब्डॉमिनल कैविटी को अपन करना होगा ठीक है तो डायग्नोसिस के लिए या फिर कोई इंजरी हो गई है अचानक से किसी का हो न नाम देते हैं इसे एक्सप्प्सप्रग्स मंदब एल जो कि एल करेगी abdominal cavity को उसे हम लों कहेंगे parital peritonium यानि paritonium क्या है serous membrane है जो कि abdominal wall को और abdominal organ को cover करता है तो paritonium दो तरह के होते है एक होता है parital एक होता है visceral तो parital जो होता है abdominal cavity यानि abdominal wall को cover करेगा और जो हमारा visceral peritonium होता है उसे कहते हैं the outer surface serous lining of the organs यानि और गन्स जो भी abdominal organ है उसे line किये रहता है cover किये रहता है कौन visceral peritonium ठीक है अब हमारे next है the space between the parital and visceral peritonium यानि parital और visceral peritonium के बीच का जो space है the space between the parital and visceral peritonium उसे हम लोग कहते हैं peritonial cavity ठीकर the organs located inside the peritonial cavity peritonial cavity क्या है visceral और parital peritonium के बीच का space और जो peritonial cavity के अंदर organ होते हैं उसे हम लोग कहते हैं extra peritonial the organs located outside the peritonial cavity peritonial cavity के जो बाहर होते हैं उसे हम लोग कहते हैं extra peritonial the organs outside and behind the peritonial cavity यानि peritonial cavity के बाहर तो हैं ही कहां है और उसके पीछे है उसे हम लोग कहते हैं retro peritonial यानि हमारा जो kidney है वो क्या है peritonial cavity के बाहर है और पीछे है ठीक है इसलिए उसे हम लोग रेट्रो peritonial मंदब उसका location बताते हैं रेट्रो peritonial space में है यानि पीछे है जो kidney है वो कहां present है retro peritonial space में peritonial cavity के बाहर है और पीछे है ठीक है the enormous dilation of the colon ठीक है क्या होता है कि dilation हो जाता है colon का ठीक है तो उसे हम लोग कहेंगे mega colon ठीक है जो हमारा next term है वो है the hollow protrusion on the side wall of a hollow organ जैसे हमारा जो intestine है वो हो अर्गन है ठीक है और इसमें क्या हो जा रहा है या फिर इस्ट देखा होगा उसमें देखते हैं कि out growth हो जाता है ठीक है तो वैसे ही यह जो हमारा आथ है जो intestine है ठीक है उसका side का जो वाल है जो दिवाल है ठीक है किनारी जो है वहां से ऐसे बैलून के तरह निकला हुआ दिख रहा है तो यह जो निकला हुआ हुआ है ठीक है तो यह सभी कुछ medical terminal logist थें जिनने जानना बहुत जरूरी था तो आई होप यह वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी तो थैंक्यू फर बाचिंगे वीडियो